बच्चों हमें पूछा गया है how many geometric isomers are possible for the given three compound. बच्चों तो गाइस सबसे पहले वाले कंपाउंड पे आते हैं, हमें तीन डबल बॉन्ड दिख रहे हैं, लेकिन इफ यू ऑब्जर्व केयरफुली तुम देखोगे इस डबल बॉन्ड के अबाउट ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म पॉसिबल नहीं है, ना इसके अबाउट है। क्यों? क्योंकि इन कार्बन पे जो ग्रुप्स अटैच हैं दे आर सेम, तो नो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म इज पॉसिबल। तो हमारा ये वाला डबल बॉन्ड है, क्या इसके अबाउट ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म पॉसिबल है? ग्रुप्स देखो इस कार्बन पे H और ये, सिमिलरली लेफ्ट वाले कार्बन पे देखो H और ये, तो yes geometric isomerism is possible, geometric isomerism possible है अबाउट दिस डबल बॉन्ड। और एक ही डबल बॉन्ड है राइट, जिसके अबाउट ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म पॉसिबल है, तो हम सीधा क्या कह देंगे, you have got two geometric isomers, एक सिस एक ट्रांस। क्लियर बच्चों? गुड। अब नेक्स्ट पे आते हैं, इस वाले पे। इसमें हमें दो डबल बॉन्ड दिख रहे हैं और तुम देखोगे groups attached to the carbon atoms are different. मतलब राइट वाले कार्बन में भी देखोगे H C S three, left वाले कार्बन में देखोगे क्लोरीन एंड दिस। ठीक है, अब जैसे हमने इस डबल बॉन्ड के अबाउट देखा, ऐसे हम इस डबल बॉन्ड के अबाउट देख सकते हैं that the groups are different बच्चों। Clear? Groups attached to this and this carbon are different, तो ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म दोनों ही डबल बॉन्ड के अबाउट पॉसिबल है। अब दूसरा चीज आती है, is there symmetry in the molecule? Symmetry तुम इजीली देख सकते हो नहीं है, क्योंकि एक तरफ क्लोरीन है एक तरफ ब्रोमीन है। तो हमारे पास दो डबल बॉन्ड आ गए जिसके about geometric isomerism is possible. तो total number of geometric isomers are two raise to power two, where this two represents the two double bond जहां पे ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म पॉसिबल है। ठीक है ना बच्चों? तो ये हमारा वैल्यू क्या आ जाएगी, four. You will have four geometric isomers. Clear? Okay, नीचे वाले पे आते हैं। नीचे वाला बिल्कुल ऊपर वाले जैसा ही है, एक्सेप्ट हमने क्लोरीन हटा के ब्रोमीन लगा दिया। आइडिया इज यहाँ पे क्या आ गई बच्चों, symmetry in the molecule. Symmetry in the molecule आती है तो हम क्या कहते हैं, count the number of double bond जिसके अबाउट ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म इज पॉसिबल। तो n, let us put that value as n, number of double bond जिसके अबाउट ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म इज पॉसिबल, ऐसे कितने हैं? दो, राइट। दो डबल बॉन्ड्स के अबाउट ज्योमेट्रिक आइसोमेरिज्म पॉसिबल है। फॉर्मूला लिखते हैं, two raise to power n minus one which is one plus two raise to power n by two minus one which is zero. Total कितना आ गया बच्चों, थ्री ज्योमेट्रिक आइसोमर्स। फॉर्मूला याद रख लो, two raise to power n minus one plus two raise to power n by two minus one.
Okay, that will give us the number of geometric isomers अगर हमारी सिमेट्री पॉसिबल है in molecule, and we have got n as even number का है, ठीक है ना। इन एनी केस हमने फॉर्मूला यूज किया and we directly got the answer as 3 geometric isomers जो कि पॉसिबल है फॉर दिस कंपाउंड। ओके।